चलिए आज हमने, हम भी आगे देखते हैं। हमने दो तो देख लिए हैं भाई उदाहरण कि कैसे जो लोग अपनी कथनी और करनी में अंतर रखते हैं। तो चलिए अभी और देखते हैं आगे। हाँ, एक दिन एक सज्जन के घर उनके मित्र मिलने आए। अभी एक एक सज्जन थे, उनके घर एक उनके मित्र आए उनसे मिलने। दोनों मित्र बातचीत में मग्न थे कि किसी ने दरवाज़ा खटखटाया। अभी दोनों मित्र बातें कर रहे थे तो किसी ने दरवाज़ा खटखटाया। उन्होंने खिड़की से झांक कर देखा, बाहर मकान मालिक खड़ा था, जो पिछले चार महीने माह का किराया मांगने बार बार आ रहा था। अभी देखिए जो वो सज्जन थे, फिर उन्होंने खिड़की से बाहर देखा, झांका कि कौन है, तो उन्होंने देखा कि भाई ये तो मकान मालिक है, जो पिछले चार महीनों से महीनों से इन सज्जन ने चार महीनों का किराया नहीं दिया था, तो वो बार बार मांगने के लिए आ रहे थे मकान मालिक। उनको देखा, फिर उन्होंने अपने बच्चे को समझाकर बाहर भेजा। उन्होंने अपने बच्चे को कुछ समझाया और उसे बोला कि जाओ तुम बाहर। जब बच्चा बाहर गया तो मकान मालिक ने उससे कहा, तुम्हारे पिताजी से कहो कि मैं मकान का किराया लेने आया हूँ। उस लड़के को देखकर उस मकान मालिक ने बोला कि जाओ अपने पिताजी से कहो कि मैं किराया लेने आया हूँ। बच्चे ने तपाक से जवाब दिया। बच्चे ने तुरंत ही जवाब दिया। क्या जवाब दिया? पिताजी ने कहा है कि वे घर पर नहीं हैं। देखिए फिर अभी बच्चे हैं वो भोले होते हैं, उसने वैसे ही बता दिया। पिताजी ने कहा था कि जाओ मकान मालिक से कहना कि मैं घर पर नहीं हूँ, तो उसने पूरा अच्छे से बता दिया कि पिताजी ने कहा है कि वे घर पर नहीं हैं। तो ऐसे देखो अभी बच्चे बच्चे ने पोल पूरी खोल दी। बच्चे की बात सुनकर मन, मकान मालिक हंसने लगा। अभी देखो उसकी जो झूठ उसने बोला था, उसके जो किराएदार था उसने झूठ बोला, और लेकिन उसके बच्चे ने जो जैसे बोला था वैसे उसने बता दिया, तो हंसने लगा। घर में बैठे मित्र के चेहरे पर भी मुस्कान आ गई। देखो अभी वो जो सज्जन थे उसके घर में जो मित्र आए थे वो भी मुस्कुराने लगे, जिसे देखकर वे सज्जन पानी पानी हो गए। उसे देखकर वो जो सज्जन थे जिसका घर था, जो किराए पे रह रहे थे किराएदार, वो पानी पानी यानी शर्मसार हो गए। उनको शर्म आई अपनी झूठ बोलने पे कि उनका झूठ है वो पकड़ा गया।
और देखिए आगे फिर क्या होता है, ऐसे ऐसे ही सब लोग होते हैं, वो अपनी कथनी और करनी पर अंकुश नहीं रखते, जो जैसी कथनी होती है उनकी वैसी करनी नहीं होती, और जैसी करनी होती है वैसी कथनी नहीं होती। बातें तो बड़ी बड़ी करते हैं, लेकिन अपने वर्तन में कुछ भी सुधार नहीं लाते हैं। एक सज्जन ने अपने पोते को यह सिखाया था, अभी दूसरा ये चौथा उदाहरण है। एक सज्जन ने अपने पोते को यह सिखाया था कि हमें कभी किसी काम में को गलत ढंग से नहीं करना चाहिए, सदा अपनी बारी की प्रतीक्षा करनी चाहिए। देखिए अभी एक सज्जन थे, उसने अपने पोते को बताया, सिखाया कि भाई हमें अपनी बारी का इंतज़ार करना है, कभी भी अपना काम है गलत तरीके से नहीं करना है। तो फिर क्या होता है देखते हैं आगे। दिन की बात है, वे जल बिजली के बिल जमा कर, कराने गए। वो जल बिजली यानी पानी के, पानी का जो बिल होता है वो उसका और बिजली का बिल, दोनों का बिल भरने के लिए वो गए। साथ में उनका आठ वर्षीय पोता भी था। जिस पोते को उन्होंने सिखाया था वो आठ साल का था और वो भी उस उनके साथ में था। देखिए जो लाइन लगी है, पूरी लंबी लाइन लगी है बिल भरने की, वहाँ पर दोनों दादा और पोता देखो गए हैं। तो बिल जमा करवाने वालों की लंबी कतार देखकर वे कोई उपाय सोचने लगे। बहुत ज़्यादा लंबी लाइन थी तो उन्होंने कुछ उपाय सोचने लगे कि क्या करें अभी। उन्होंने खड़े हुए लोगों को ध्यान से देखा। अभी देखिए उन्होंने जो लोग खड़े थे उनको, उन सबको ध्यान से देखा और क्या सोचना सोचने लगे कि कोई इसमें जान पहचान का परिचित व्यक्ति अगर मिल जाए तो देखते हैं। तो आगे ही एक परिचित व्यक्ति खड़ा दिखाई दिया। देखो फिर आगे ही उनको एक परिचित व्यक्ति दिखाई दिया। वे तुरंत उसके पास गए और बोले, बेटा ये बिल तुम घर पर ही भूल आए, ऐसे ऐसे करके यानी लो इसको भी जमा करवा दो, ऐसे करके जैसे झूठ बोला उन्होंने कि बेटा ये तो तुम्हारा बिल है और तुम घर पर ही भूल आए, ऐसे बहाना करके वो उसको जमा करवाने के लिए इशारा करते हैं। तो फिर देखो वह व्यक्ति कुछ बोले उससे पहले ही बिल व राशि उसके हाथ में थमा दी और एक तरफ जा जाकर खड़े हो गए। देखो और फिर वो व्यक्ति कुछ सामने वाला कुछ बोले कि हाँ भाई आप कैसे हैं कैसे नहीं, और परिचित था वो व्यक्ति तो कुछ बोले उससे पहले सबको पता चल जाए कि भाई ये बिल उसका बिल नहीं है, ये तो ये जो सज्जन आए हैं उनका बिल है। तो सब बोलते हैं ना कि भाई अरे आप लाइन में खड़े हो जाइए, यहाँ पे बीच में क्यों अपना सीधा ही आप अपना नंबर लेके क्यों अपना बिल है वो जमा करवा रहे हैं, हम भी तो लाइन में खड़े हैं, कोई लड़ाई करने लगता, इसलिए वो कुछ भी बोले उससे पहले ही उन्होंने बिल के साथ पैसे भी जमा दिए उनके हाथ में कि ये लो राशि यानी पैसे, वो बिल के साथ उसकी जो भी उसका बिल था वो उतने पैसे भी उसको हाथ में दे दिए।
और एक तरफ जाकर खड़े हो गए। पोता बार बार कहने लगा, दादाजी लाइन में लगिए ना। देखो पोता बार बार उसको बता रहा था दादाजी को, चलिए दादाजी लाइन में चलिए ताकि हमारी बारी जल्दी आ जाए। उसकी बात सुनकर लोग हंसने लगे। अभी देखो उसकी बात सुनकर सब सबको पता चल गया कि ये दादाजी है, उन्होंने ये तरकीब अपनाई है और उसको पकड़ा दिए, बिल पकड़ा दिया है। और वो जो पोता है वो बता देता है कि भाई हमारा बिल है दादाजी, चलिए हम लाइन में खड़े हो जाते हैं। तो फिर सबको पता चल गया कि तो उनका खुद का ही बिल देने आए थे और ये उन, उस लड़के को गलत बता रहे हैं कि ये तुम्हारा बिल है। अभी सबको पता चल गया। तो फिर कई लोग सब उन, उसके ऊपर हंसने लगे कि इतनी उम्र के बावजूद ये दादाजी हैं वो कैसा वर्तन कर रहे हैं। देखिए बच्चों को गलत बात बता रहे हैं। कई लोग ऐसे होते हैं जो आदर्श की बातें तो करते हैं पर उन्हें अपनाते नहीं। इसी तरह कई लोग होते हैं जो बड़ी बड़ी बातें करते हैं लेकिन बड़े बड़े ख्यालात रखते हैं, ऊंची ऊंची बातें करते हैं लेकिन उसको जीवन में नहीं अपनाते। इस प्रकार का आचरण अच्छा नहीं होता। ऐसा आचरण करने वालों को कभी सम्मान नहीं मिलता, वे हंसी के पात्र बनते हैं। इसलिए हमें कथनी और करनी में सदैव समानता रखनी चाहिए। देखिए जैसे हमने आगे जितने भी उदाहरण देखे उसमें सब में वो हंसी के पात्र बनते हैं जो अपनी कथनी और करनी में अंतर रखते हैं और अच्छा आचरण नहीं करते हैं, जो अपना झूठ मूठ का ये जो सब बहानाबाजी करते हैं, अपनी चालाकियों से सबको ठगने का प्रयत्न करते हैं, वो कभी भी सम्मान उनको नहीं मिलता है, वो हमेशा हंसी के पात्र बनता है। इसलिए हमें अभी अपनी करनी और कथनी एक समान रखनी चाहिए, ठीक है। वो कथनी करनी एक समान, जग में मिलता तब सम्मान। देखिए जो लोग हमारे देश में हो गए, देखे ना आपने, गांधी जी हैं, लाल बहादुर शास्त्री हैं, ऐसे कई सारे हमारे महान नेता जैसे सुभाष चंद्र बोस, फिर भगत सिंह, वो जो जितने भी हमारे अच्छे अच्छे जो नेता और लोग हो गए हैं, झांसी की रानी है, वह सब अपन देखो कथनी और करनी दोनों उन सबकी समान है, है ना। जितने भी महान हैं हमारे देश में हो गए हैं, आप देखिएगा वो सारे के सारे लोग की कथनी और करनी हमारे देश में क्या पूरी दुनिया में जितने भी लोग ऐसे थे जिनकी कथनी और करनी एक समान थी, उनको ही सम्मान मिलता है, बाकी किसी को सम्मान मिलता नहीं है, ठीक है। चलिए अभी आगे देखते हैं। ये परिच्छेद पढ़कर प्रश्नों के उत्तर दीजिए। इसमें आपको परिच्छेद पढ़कर उत्तर देने हैं प्रश्नों के। आप शुद्ध हृदय से इस बात पर विचार करें कि माता, मातृभूमि और मातृभाषा का आप पर भी ऋण है। एक जननी आपको जन्म देती है, एक की गोद में खेल कूद कर और खा पी कर आप पुष्ट होते हैं और एक आपको अपने भावों को प्रकट करने की शक्ति देकर आपके सांसारिक जीवन को सुख सुखमय बनाती है।
जिसका आप पर इतना उपकार है, उसके लिए कुछ करना क्या आपका परम कर्तव्य नहीं है? प्यारे भाइयों, उठो, आलस्य छोड़ो, काम करो और अपनी मातृभाषा की सेवा में तत्पर हो जाओ। इस व्रत का पालन करना तलवार की धार पर चलने के समान है। अत्यंत खेद का विषय है कि आज अधिकांश भारतवासी अपनी मातृभूमि की उपेक्षा करते हैं। वे अंग्रेजी बोलकर अपने अहंकार तथा दूषित मनोवृत्ति का परिचय देते हैं। जो अपनी मातृभाषा का तिरस्कार करता है उसे कभी देशभक्त नहीं कहा जा सकता। चलिए इसके ऊपर से यहाँ पर प्रश्न दिए गए हैं, उसको आपको आंसर देना है।